नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पे column खड़ा करने का जो है प्रोसेस चल रहा है और आप भी इस वीडियो के माध्यम से पूरा शुरू से लेकर के अंत तक दोस्तों पूरा तरीके से ये चीज़ समझ जाएंगे कि आखिरकार एक column को खड़ा करने में किन किन चीज़ की आवश्यकता पड़ती है और किस तरीके से column को हम खड़ा कर पाएंगे ताकि हमें किसी प्रकार की कोई गलती का सामना ना करना पड़े। सबसे पहले दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे गड्ढा खोदा गया है। गड्ढा खोदने के बाद में दो इंच बालू बिछाया गया था। बालू बिछाने के बाद में आप देख सकते हैं कि आपको ईंटा का सोलिंग दिख रहा होगा। सोलिंग के बाद अगेन दोस्तों बालू लगाया गया है ताकि जो भी गैप्स है उसमें दोस्तों बालू भर जाए। अब दोस्तों आगे का प्रोसेस क्या है, और बालू बिछाने के बाद में आप देख सकते हैं पानी आपको भरपूर देना है ताकि जो हमारा ईंटा है वो बहुत सही तरीके से पानी को सोख ले, ताकि हम जब कंक्रीट डालें तो हमारे कंक्रीट का पानी को ईंटा ना सोख पाए और हमारा कंक्रीट धीरे-धीरे नेचुरली तरीके से दोस्तों सेट कर पाए। ठीक है, तो इस चीज़ का आप ध्यान देंगे। अगला प्रोसेस क्या है ये भी देख लीजिए। अगला प्रोसेस ये है दोस्तों कि आपको पीसीसी करवानी है। दो से अढ़ाई इंची का आप दोस्तों सोलिंग के ऊपर में पीसीसी करवा सकते हैं, जैसा कि ये मिस्त्री कर रहा है दोस्तों, ठीक इसी तरीके से पीसीसी आपको करवानी है। आपको मैं बिल्कुल जो है प्रैक्टिकली दिखा रहा हूं कि आखिर किस तरीके से स्टेप बाय स्टेप आप column खड़ा करें ताकि फ्यूचर में आपको किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत का सामना जो है वो नहीं करना पड़े। तो ये देखिए यहाँ पे कुछ इस तरीके से पीसीसी किया जा रहा है और मार्किंग के लिए दोस्तों जगह को स्मूथ किया जा रहा है ताकि हम मार्किंग करें कि हमारा column का पोजीशन कहाँ पे आ रहा है। दोस्तों दो तरीके के column फुटिंग दिए जाते हैं, सेंट्रिक और इसेंट्रिक। ठीक है, यहाँ पे सेंट्रिक फुटिंग है, मतलब बीचों बीच दोस्तों फुटिंग आ रहा है। आप देख सकते हैं, ये देखिए, ये दोस्तों मिट्टी यहाँ पे खोदा गया था, ये सबसे पहला स्टेप है। ठीक है, मिट्टी खोदने के बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे पीसीसी तक मैंने प्रोसेस आपको दिखा दिया है। पीसीसी के बाद में आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे मार्किंग बीच में किया हुआ है। ठीक है, जहाँ पे हमारा column आएगा वहाँ पे बिल्कुल सही तरीके से आपको मार्किंग कर लेनी है कुछ इस तरीके से। दोस्तों अब column का पोजीशन निकालने के लिए आपने जिस तरह से लेआउट के समय धागा बांधा था, ठीक है, उसी धागे को फिर से बांध करके दोस्तों column का पोजीशन निकालेंगे। और उसके बाद दोस्तों इस तरीके से फुटिंग के लिए पहला जो हमारा सरिया का मेस बना हुआ है उसको दोस्तों यहाँ पे बिछा लेंगे। उसके बाद मैं आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों कि आपको क्या करना है कि उसी वाले जो हमारा column का जो मार्किंग किया हुआ था उसी के बिल्कुल सीध में आपको क्या करना है कि एक आपको जो मेस है, जो जाली है, उसके ऊपर में एक आसान तरीका बता रहा हूँ कि रिंग बांध लीजिए और उस रिंग से दोस्तों साहुल के मदद से आपको क्या करना है कि column को इस तरीके से खड़ा करना है। दो साहुल का आपको ज़रूरत पड़ेगा ताकि आपको दाएं बाएं और आगे पीछे दोनों का जो पोजीशन है वो आपको सही तरीके से मिल जाए। इस तरीके से क्या होगा दोस्तों कि आपको क्या होगा कि column बिल्कुल भी सीधा मिलेगा और किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी। बहुत से लोग बोलेंगे दोस्तों कि यहाँ पे कवर ब्लॉक के जगह में ईंट का प्रयोग किया गया है, तो हाँ यहाँ पे थोड़ा सा ईंट की प्रयोग किया गया है, चूँकि 50 एम एम का कवर ब्लॉक भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे साइट में कमी थी और काम जल्दी निकालना था, इसलिए दोस्तों नीचे पीसीसी किया हुआ है। तो अब दोस्तों ईंट का संपर्क जो है मॉइस्चर से कट गया है, तो अब यहाँ पे ईंट भी देने से किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद दोस्तों इस तरीके से एक बांस बल्ला या फिर पाइप के सहारे दोस्तों पाइप के ऊपर लोड दे करके इस तरीके से जाम कर दिया गया, ताकि हमारा column अपना जगह पकड़े रहे। और उसके बाद में आप दोस्तों यहाँ पे कंक्रीट को डाल करके इसकी ढलाई स्टार्ट करवा सकते हैं। फिर मिलते हैं, किसी प्रकार की कोई दिक्कत है।